नमस्कार सर।
नमस्ते,
सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम Navneet Kumar है और मैं झारखंड के Hajaribag ज़िले से हूँ।
नवनीत जी, आपने क्या-क्या भक्ति साधनाएं की अभी तक?
सर, मैंने संत रामपाल जी महाराज से जुड़ने के पहले कोई भी अन्य गुरु नहीं धारण किया और मैं भक्ति तो बहुत ही क्या इतनी कि माने किनको, बड़ी कंफ्यूजन थी सर। जैसे कि मुसलमान धर्म को भी हम नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं, एक अल्लाह की बोलते उपा, वो उपासना करते हैं, उसी तरीके से क्रिश्चियनिटी धर्म को आप देख सकते हैं सर, वहाँ पे भी कंफ्यूजन, हिंदू धर्म में तो इतनी कंफ्यूजन है। तो मैं बहुत कंफ्यूज था अपने स्टूडेंट लाइफ में कि भगवान आखिर में है कौन। मैं थोड़ा बताना चाहूँगा सर, ये मैं कैसे जुड़ा गुरुजी से। एक्चुअली मेरे पापा सत्संग सुना करते थे, उस समय मैं मैंने कि 25 वर्ष का था, तो उतने सत्संग में कभी रुचि नहीं रही। संत रामपाल जी महाराज की सत्संग में जब वानियां चलती थी साधना टीवी पे, जो 7:30 बजे से आता था, तो सर उस वानियों में खिंचाव था और वो खिंचाव पता नहीं कान को बड़ा अच्छा लगता था। तो वहां पे मेरा एक ये जो मेरा कान जो सुना ना, कबीर इज गॉड, और उसी दिन से सर मेरा हृदय मान लिया कि कबीर जी हो सकते हैं कि परमात्मा हो। अभी तक पर मैं पढ़ा लिखा था, मैं एविडेंसों पे विश्वास करूंगा, मैं प्रमाणों पे विश्वास करूंगा। तो अगले दिन से पापा के साथ हमने सत्संग सुनना शुरू किया 7:30 बजे। नीचे एक पीली पट्टी चलती थी जिसमें एक पुस्तक के बारे में विवरण मिलता था, जो पुस्तक थी ज्ञान गंगा। अब ज्ञान गंगा पुस्तक को मंगवाना बड़ा सहज था, वहां नंबर दिए हुए थे, उस नंबर पे अपने एड्रेस व्हाट्स एसएमएस करके घर में पुस्तक पहुंच जाते थे। तो मैंने वैसे ही किया, 7 दिन के अंदर वो पुस्तक मेरे पास पहुंच गया, निशुल्क, बिना किसी एक पैसे के। अब वो बड़ा मुझे आश्चर्य लगा, बड़ा मुझे अट्रैक्टिव लगा कि इस, इस, इस संसार में जहां लूट खसोट मचा हुआ है, वहां पुस्तक फ्री में पहुंच गई। मैंने पुस्तक पढ़ने लगा, प्रथम पन्नों में ही मुझे कुछ मर्यादाएं दिखी कि मांस खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए। अब देखिए, जैसे मैं लिटरेट समाज से बिलोंग करता हूं, मैं खुद अभी वर्तमान में शिक्षक हूं, तो मेरे दिमाग में ये सब डिबेट्स चलते रहते थे, क्या वेजिटेरियन लाइफ अच्छा है कि नॉन वेजिटेरियन लाइफ अच्छा है, डॉक्टर रिकमेंड ऐसा करते हैं, आम आदमी ऐसा बोलते हैं। तो अब मुझे निष्कर्ष मिल लगने लगा कि नहीं, भगवान ने क्या बोल रखा है। तो कबीर साहब की जो मर्यादाएं वहां पे संत रामपाल जी महाराज के द्वारा रचित पुस्तक ज्ञान गंगा में मुझे जो देखने को मिली, तो मेरा हृदय एकदम अट्रैक्ट हो गया। उसके बाद मुझे नेक्स्ट चैप्टर मिली सृष्टि रचना की, और सृष्टि रचना तो मेरा पूरा स्पिरिचुअल नॉलेज अनसुलझा हुआ जो बातें थी वो सारी सुलझ गई सर। तो गीता जी के अनसुलझे रहस्य जो आज तक किसी संत के द्वारा बताए नहीं गए थे, वो संत रामपाल जी महाराज ने सुलझा के रखा है। जब वो पढ़ी तो मन गदगद हो गया सर। हमेशा सुनने में आता था सबका मालिक एक है, सभी धर्म में कहते थे सबका मालिक एक है, गॉड इज वन, पर हु इज दैट गॉड?
वो बड़ा कंफ्यूजन था सर जो मेरे मन में भी रहती थी। तो संत रामपाल जी के टेक्स्ट को पढ़ के, संत संत रामपाल जी महाराज की पुस्तक को पढ़ के वो मेरा कंफ्यूजन सदा सदा के लिए क्लियर हो गया सर कि कबीर इज गॉड. अब सारे संसार एक तरफ और गुरु जी का ज्ञान एक तरफ, संत रामपाल जी महाराज का ज्ञान एक तरफ, उस साइड में रहूंगा जिधर संत रामपाल जी महाराज का ज्ञान है, क्योंकि मैंने एविडेंस देख लिया। और सर फिर ये सारे तथ्यों को जब मैंने सुन लिया, हृदय में मेरा परख लिया, सारे एविडेंसेस को मैंने परख लिया, तब संत रामपाल जी महाराज से मैंने 17 जुलाई सन 2012 में नाम दीक्षा बरवाला में जाके लिया जी, संत रामपाल जी महाराज जी से।
नवनीत जी, आपकी आध्यात्मिकता में काफ़ी ज़्यादा रुचि थी। आप शुरू से ही खोज रहे थे कि इतने सारे देवी देवता हैं, हमें किसकी भक्ति करनी चाहिए, कौन है वो पूर्ण भगवान। संत रामपाल जी महाराज ने आपको बताया वो भगवान कबीर साहब जी हैं। सर, पहला सवाल तो ये है कि अगर कबीर साहब जी भगवान हैं तो ब्रह्मा विष्णु महेश कौन है फिर? और आज तक हम हिंदू धर्म में ब्रह्मा विष्णु महेश जी को ही भगवान मानते आ रहे हैं, तो क्या जैसे आपने खुद से डिसाइड कर रखे हैं अपने भगवान, जैसे कि आपने बताया कि कबीर साहब जी भगवान हैं, अगर कबीर साहब जी भगवान हैं तो क्या हमारी होली बुक्स, हमारे सदग्रंथों में कबीर साहब जी का कोई प्रमाण है?
कबीर साहेब भगवान है, इस बात को मैंने प्रमाणों सहित पढ़ा। जिस तरीके से कबीर, जैसे कि हिंदू धर्म में मुख्य ग्रंथ वेदों को माना जाता है, वेदों में कितनी जगह प्रमाण है कबीर शब्द सीधे तौर पे, और वो और उस परमात्मा की ये व्याख्या की गई है कि वो परमात्मा पृथ्वी में आते हैं, कवियों जैसा आचरण करते हैं और एक राजा के समान दर्शनीय है, वो आते हैं और अच्छी आत्माओं को मिलते हैं। उसी तरीके से मुसलमान धर्म के कुरान शरीफ में भी सैकड़ों जगह पे उनका नाम कई बार लिखा हुआ है कबीर। सिख धर्म में गुरु ग्रंथ साहिब जी में गुरु नानक जी ने कई बार बोल रखा है कि वो बड़ा कबीर, हक्का कबीर, करीब ये एक तुए परवरदिगार। वो कबीर साहब का नाम सीधे तौर पे लेते हैं और सीधे तौर पे बताते हैं कि वो धानक, वो कबीर की बात हो रही है जो कबीर काशी बनारस में आए हुए थे, जो धानक की भूमिका में थे। तो बहुत सारे प्रमाण यहाँ पे एकत्रित करके हम इस निष्कर्ष पे आ जाते हैं कि कबीर साहब परमात्मा है।
सर, जैसे कि आपने कई सारे प्रमाण दिए कि कबीर साहब जी भगवान हैं, तो जो हम शुरू से ही पढ़ते हुए आ रहे हैं ब्रह्मा विष्णु महेश के बारे में, ये कौन है? क्या ये भगवान नहीं है फिर?
ब्रह्मा विष्णु महेश की जन्म मृत्यु होती है, वो तीन लोक के प्रधान है, जिसका प्रमाण श्री देवी भागवत में तीसरे स्कंद में मिलता है। वेदों में पूर्ण परमात्मा की महिमा गाई हुई है कि उनका जन्म मां के गर्भ से नहीं होता है, वो सशरीर आते हैं और सशरीर चले जाते हैं। तो इन सारे प्रमाणों से हम ये बोल सकते हैं कि ब्रह्मा विष्णु महेश की शक्तियां सीमित हैं, वो हमारे कर्म दंड ही दे सकते हैं हमें, और पूर्ण परमात्मा सर्व सर्वसृष्टि रचनहार है और कहीं ना कहीं ब्रह्मा विष्णु महेश की शक्ति उन्हीं पूर्ण परमात्मा से आती है।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद लोगों को बहुत ज़्यादा अनुभव मिलते हैं, बहुत ज़्यादा लाभ मिलते हैं, तो क्या आपके साथ भी कुछ ऐसे अनुभव रहे?
सर, संत रामपाल जी महाराज जी से जिस समय मैंने जुड़ा, मैंने पहले कभी संत रामपाल जी के फॉलोवर जी फॉलोअर्स की interview सुनता था तो वो बताते थे हमें ऐसे चमत्कार हो गए, हमें ऐसे चमत्कार हो गए। शायद जुड़ने तक मुझे ये एहसास नहीं था, पर जुड़ने के बाद मुझे सर ऐसा एहसास हुआ कि मैं इसकी व्याख्या क्या करूं। पल पल में मुझे ऐसा लगता है, ऐसा एहसास होता है कि संत रामपाल जी महाराज हमारी संकटों को हरने के लिए हमारे साथ साथ चलते हैं। मोटे तौर का मैं, मैं एग्जाम्पल दूंगा सर, जैसे कि मैं 2012 में मैं गुरुजी से नाम दीक्षा लिया संत रामपाल जी महाराज से, और 13 में मेरी शादी हुई। सर 13 साल से, 2013 से सर 2022 तक मेरी कोई संतान नहीं थी सर। और इस बीच में मेडिकल में काफ़ी खर्चा हुआ और मेरी वाइफ को डॉक्टरों ने बताया, हमने प्र-, तमाम प्रकार के खर्चे किए, आयुर्वेद में गए, एलोपैथ में गए, एलोपैथ के डॉक्टर्स ने बताया दोनों फ्लोपियन ट्यूब क्लोज्ड हैं, कि इसका सर्जरी ही उपाय है। तो सर सर्जरी से भी बहुतों का रिजल्ट नहीं आता है। तो हम लोगों ने आंख मीच के फिर संत रामपाल जी महाराज से प्रार्थना करी। संत रामपाल जी महाराज ने बोला कि बेटा परमात्मा दया करेंगे, परमात्मा के दरबार में बच्चों की कोई कमी नहीं है, इंतजार करो, धैर्य रखो। कुछ दिनों के धैर्य के बाद परमात्मा ने, गुरुजी ने, संत रामपाल जी महाराज ने मेरे, मेरी वाइफ को मुझे एक सुंदर सा बेटा दिया है। जो लोग देखते हैं तो दंग रह जाते हैं, वो बोलते हैं कि नहीं देर आया दुरुस्त आया। और भी बहुत सारे लाभ हुए सर, जैसे मेरे करियर का लाभ मैं बताता हूं। मैं जब संत रामपाल जी महाराज से जुड़ा था, मैं सिंपल ग्रेजुएट था सर। मैं अभी प्रोफेशन से टीचर हूं, मैं प्लस टू तक पढ़ाता हूं। तो मेरे पास सर एक चिंता का विषय था कि गुरुजी मेरा भविष्य क्या होगा, मैं प्लस टू तक सीमित नहीं रहना चाहता हूं, मैं कॉलेज तक पढ़ाना चाहता हूं। तो एक नेट का एग्जाम होता है, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट का, जो भारत स्तर का एग्जाम होता है, उस, उस परीक्षा को मैंने गुरुजी की दया से दो बार क्वालिफाई किया समाजशास्त्र विषय में। तो अब मेरे पास गुरुजी की दया से कॉलेजों में पढ़ाने की भी डिग्री संत रामपाल जी महाराज ने दे रखी है। इसका मतलब मेरा भविष्य गुरुजी की दया से मुझे सुनहरा सा लग रहा है। वर्तमान में मैं प्लस टू तक मैं पढ़ाता हूँ, प्राइवेट स्कूल है में, सीबीएसई में, और सरकारी असिस्टेंट लेक्चरर की मैं तैयारी कर रहा हूँ जी। इसके अलावा बहुत सारे शारीरिक लाभ हुए। मुझे सोराइसिस हो गया था, दो तीन साल से इलाज नहीं मिल रहा था, खुजली करते करते स्थिति ऐसी हो गई थी, डॉक्टर ने बोल दिया था कि सोराइसिस तो मरते दम तक खत्म नहीं होता है। धैर्य रखा, संत रामपाल जी महाराज जी से हमने प्रार्थना करी, प्रार्थना में गुरुजी ने आदेश दिया परमात्मा दया करेंगे, गुरुजी दया करेंगे। और फिर दो तीन साल में, दो तीन साल तक मैंने सिर्फ मेडिकल पे विश्वास किया। गलती हमारी ये थी, इस कारण से उस बीमारी को मैंने दो तीन साल तक झेला। उसके बाद मैंने संत रामपाल जी महाराज पे ही छोड़ दिया कि भगवान अब आप ही ठीक करो। तब संत रामपाल जी महाराज ने ऐसी बीमारी ठीक कर दी कि आज मुझे सोराइसिस का एस भी पता नहीं है। ऐसी सैकड़ों समय समय पे प्रार्थनाएं लगाई जाती हैं गुरुजी की हमारी समस्याओं में, और गुरुजी सीधे सरल सा उपाय कर देते हैं और हम काफी सुरक्षित हो चुके हैं गुरुजी के शरण में आके जी।
सर, आपको भी संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद बहुत सारे लाभ मिले जो संत रामपाल जी महाराज अपने अनुयायियों को देते ही हैं। सर, आप एक टीचर हैं, एजुकेटेड पर्सन है और संत रामपाल जी महाराज जी के बारे में ये प्रश्न है, लोगों ने धारणा भी बना रखी है कि संत रामपाल जी महाराज से उनके अनुयायी अंधश्रद्धा के तहत जुड़ते हैं और हमने जितने भी संत रामपाल जी महाराज जी के अनुयायियों से बात की है वो लोग एविडेंस देते हैं, आप लोग बताते हैं कि कौन से सदग्रंथ में क्या लिखा हुआ है और जो गुरुओं के श्रद्धालुओं से हम बात करते हैं तो वो इस तरीके के एविडेंस नहीं दे पाते। तो क्या ये बात सही है कि जो लोग संत रामपाल जी महाराज जी से जुड़ते हैं वो अंधश्रद्धा के तहत जुड़ते हैं?
सर आप खुद इस बात को सोच लीजिए सर कि समाज का रुख कुछ अलग था। समाज में जो धार्मिक गुरु थे उन्होंने ब्रह्मा विष्णु महेश को सुप्रीम बना बता बैठा था, जो वास्तव में है नहीं। अब संत रामपाल जी महाराज ने इस धारणा को सही धारणा में कन्वर्ट करने का प्रयास किया, तो समाज वाले तो बदनाम करेंगे ही करेंगे। बदनाम करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, जैसे कि भक्त उनका बोलना रहता है कि संत रामपाल जी महाराज के फॉलोअर अंध अंधश्रद्धा भक्ति के तरह या इलिटरेट होते हैं। मैं इतना एजुकेटेड हूँ कि मुझे लगता है कि मैं काफ़ी पढ़ा लिखा हूँ, मैं अब किताब भी लिख रहा हूँ, मैं पीएचडी अब कुछ दिन में करने वाला हूँ, तो मुझे नहीं लगता मैं कॉलेज में पढ़ाने के लिए एलिजिबल हूँ। मैं वर्तमान में प्लस टू में पढ़ा रहा हूँ, तो मुझे नहीं लगता है कि मेरे को चीज़ें को समझने में कुछ कमियां आई होगी, क्योंकि मैं प्रमाण को देख के आया हूँ गुरुजी के पास। हमारी गुरुजी से कोई मित्रता नहीं थी। कहा मैं झारखंड के Hajaribag का रहने वाला हूँ, कहा गुरुजी बरवाला के हरियाणा के रहने वाले हैं, तो हमारी कोई गुरुजी से मित्रता नहीं थी। गुरुजी का ज्ञान ऐसा था कि हमारे को वहां जाने को विवश कर दिया।
सर, जैसे कि आपने बताया कि संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले आप देवी देवताओं की पूजा करते थे और फिर अब आप कह रहे हैं कि संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आप देवी देवताओं की भक्ति साधना करते हैं, तो सर ऐसा कैसे? इन दोनों उत्तर में विरोधाभास हो रहा है। पहले तो आप कुछ और कह रहे थे, अभी आप कुछ और कह रहे हैं, इसके पीछे क्या लॉजिक है?
सर मैं इस चीज़ को सिंप्लीफाई कर देता हूं। जैसे मैट्रिक तक की पढ़ाई होती है सर, उसके बाद इंटरमीडिएट, ग्रेजुएशन, मास्टर्स, पीएचडी आगे की पढ़ाई होती है। ब्रह्मा विष्णु महेश की साधना अत्यंत जरूरी है सर। ब्रह्मा विष्णु महेश की साधना नहीं करेंगे हम लोग तो हम इस लोक से अन्य लोक में जा ही नहीं पाएंगे। ये बहुत ही जरूरी है सर। संत रामपाल जी महाराज किसी की भक्ति छुड़वाते नहीं है सर, वो रियल भक्ति जो एविडेंस से प्रमाणित भक्ति है वो भक्ति देते हैं। तो संत रामपाल जी महाराज ब्रह्मा विष्णु महेश की भक्ति देते हैं जो प्रारंभिक मंत्रों में होता है सर। उसके बाद फिर मंत्र बढ़ते हैं और फिर जो दूसरा पुरुष है, जो माने सेकंड भगवान है और जो अविनाशी भगवान है परमात्मा कबीर साहब, सबकी भक्ति मिलती है सर, स्टेज बाय स्टेज मिलती है। इसकी एक आध्यात्मिक पढ़ाई है सर, सदग्रंथों के अनुसार जो प्रमाणित है सर।
सर, आपके कहने का मतलब है कि संत रामपाल जी महाराज देवी देवताओं की भक्ति छुड़वाते नहीं हैं, बल्कि अपने सदग्रंथों के अनुसार देवी देवताओं की भक्ति बताते हैं। जो पहले आप भक्ति कर रहे थे वो सदग्रंथों के अनुसार नहीं थी और संत रामपाल जी महाराज ने जो भक्ति आपको बताई वो सदग्रंथों के अनुसार है। क्या आपके कहने का मतलब यही है?
जी सर, पहले जो भक्ति हो रही थी सर वो मनमाना आचरण था। जैसे मैं स्कूल का टीचर हूं, जैसे कोई विद्यार्थी कोई भी बुक को पढ़ ले, और एनसीईआरटी की पढ़ाई जिसका प्रश्न आते हैं परीक्षा में, तो बस गुरुजी ने आके एनसीईआरटी की पढ़ाई करवा डाली हम लोगों को। तो जो बुक चल रहा था, मतलब मैं एक एग्जाम्पल पेश कर रहा हूं, जो अन्य विद्यार्थी जो दूसरी तीसरी बुक पढ़ रहे थे वो विरोधाभास की परिस्थिति में आ चुके हैं। वास्तव में जो एनसीईआरटी में लिखा हुआ वो तो ऑथेंटिक है सर, उसकी तो पूरे भारतवर्ष में मान्यता है, पूरे विश्व में मान्यता है सर।
सर, जैसे कि आपने बताया कि पहले जो आप भक्ति साधना कर रहे थे वो मनमाना आचरण था, जिसने जो भी कह दिया आपने कर लिया। फिर वही भक्ति साधना आपने संत रामपाल जी महाराज से सही भक्ति विधि लेकर की, जो अपने सदग्रंथों के अनुसार है। तो सर, सही भक्ति विधि के लिए संत रामपाल जी महाराज ही क्यों? भारत में बहुत सारे धर्मगुरु हैं, हम उनसे ही ले लेंगे सही भक्ति विधि।
सर ये भक्ति मार्ग है सर, कोई बालकों का खेल नहीं है सर। यहाँ यूनिवर्सिटीज ऐसा नहीं है कि बहुत सारे यूनिवर्सिटीज में बहुत सारे टीचर है सर। भगवान एक समय में एक संदेशवाहक ही भेजता है सर। पूरे विश्व में आज सिर्फ और सिर्फ संत रामपाल जी महाराज ही ऑथेंटिक भक्ति दे रहे हैं। बाकी आप काहे नहीं किसी भी देश से बिलोंग करते हो, कोई भी जितनी भी भीड़ इकट्ठे साधु संतों के पास बैठे हुए वो अधूरी साधना है, क्योंकि वो एविडेंसेस पे आधारित नहीं है सर। भीड़ इस बात को साबित नहीं करता कि भक्ति सत्य है सर।
जैसा कि आपने बताया कि जो सही भक्ति विधि दे रहे हैं संत रामपाल जी महाराज, वो हमारे धर्म के शास्त्रों के अनुसार है। तो क्या कहीं वर्णन है हमारी गीता जी में या हमारे वेदों में कि वो ही सही भक्ति विधि देने के ऑथेंटिक पर्सन है? आजकल क्या है, सभी लोग अपने अपने गुरु को अच्छा बताते हैं, अपने अपने गुरु को पूर्ण बताते हैं कि हमारे गुरु सच्चे हैं। वैसे ही आप अपने गुरु को पूर्ण बता रहे हैं, तो क्या ऐसा कहीं गीता जी में है कि हमें यही गुरु बनाना चाहिए या उसकी कोई पहचान है ताकि हमारा समाज निर्णय कर सके कि किसको गुरु बनाना चाहिए? क्योंकि गुरु बनाना समाज में क्वेश्चन मार्क है, बहुत सारे गुरु हो चुके हैं, लोगों को समझ में ही नहीं आ रहा कि कौन सा गुरु बनाना चाहिए, कौन सा गुरु नहीं बनाना चाहिए।
सर गीता जी में लिखा हुआ है तत्वदर्शी संत के बारे में, जो गीता ज्ञानदाता अर्जुन को बता रहा है कि आप तत्वदर्शी संत के पास जाएं ताकि वो तत्व ज्ञान का आपको बताएं, और तत्व ज्ञान में वो सारे गूढ़ रहस्य छिपे हुए होते हैं सर। सीधे तौर पे हमारा ये निष्कर्ष निकलता है कि जो संत तत्वदर्शी हैं हम उनके सीधे शरण में जाएं। साथ ही साथ सर कई जगह पे व्याख्या है कि सतगुरु की क्या पहचान है कि सतगुरु के लक्षण कहूं मधुरे बैन विनोद, चार वेद सशास्त्र कहे अठारह बोध। वो अपनी बात को शास्त्रों के आधार पे ही प्रस्तुत करेगा, वो अपनी मन की कुछ भी नहीं कहेगा। ये सतगुरु की पहचान है और हम अन्य अन्य गुरुओं के सत्संगों को देख के ये आसानी से निर्णय कर सकते हैं कि वर्तमान में सतगुरु सिर्फ संत रामपाल जी महाराज ही हैं।
सर, अब आपसे आखिरी सवाल, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा कैसे ली जा सकती है?
यूट्यूब पे संत रामपाल जी महाराज टाइप करके गुरुजी के बहुत सारे सत्संग खुल जाएंगे। उन सत्संग में नीचे एक पट्टी चलती है जहां पे कुछ फोन नंबर दिए रहते हैं। उन फोन नंबरों पे कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म का हो, किसी भी मजहब का, अमीर हो गरीब हो, हमारे गुरुजी के दरबार में किसी प्रकार की पक्षपाती की भावना नहीं होती। आराम से वो पुस्तक ऑर्डर करे या अपने नजदीकी नामदान केंद्र का पता करें और आराम से वो गुरुजी से नाम दीक्षा ले सकते हैं जी।
धन्यवाद सर।
धन्यवाद जी, धन्यवाद।